नमस्कार मैं वाशाली मेरे इस यूटूब चैनल में आपका स्वागत है आज बनारियों में कुछ मीठा क्योंकि आज हमारा नैशनल तेवार है आज 26 जनवरी आज भारत का रिपब्लिक डे यहने की गंतंत्र दिवस है नौर्मली हम अपने तेवारों पर तो मिठाईयां बन बनाने जाता है और अब देख सकते हो कि इसका कलर बहुत ही अच्छा आता है और जो लोग चुकंदर खाना ऐसे पसंद नहीं करते जादे बच्चे नहीं खाना पसंद करते यह बड़े भी नहीं खाते है तो मैंने इसको गाजर के साथ हल्वे में डाला है तो उसका पिर पसंद आती है तो आप मेरे वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना भी ना भूले तो चलिए देखते हैं गाजर और चुकंदर का मिक्स हल्वा बनाने के लिए मैंने लग बगठ 200 ग्राम गाजर और 200 ग्राम ही चुकंदर या बराबर मात्र तो बहुत ही अच्छा उसका टेस्ट आएगा तो यह देखिए अच्छे से चील लिया है दो लिया है उसके बाद इसे कद्दू कर लिया है और इसमें डालने के लिए मैंने दूद लिया हुआ है यह उप्सिन अगर आप जादा नहीं डाल रहे हो तो ऐसे भी भून कर पका सकते हो मावा डाल सकते हो तो मैंने आधा किलो दूद लिया दूद ठंडा है यह और एक कटोरी भर के मैंने चीनी ली हुए तो चीनी आप अपने पसंद केनों सार ले सकते हो कम यह जादा और लगबग 100 ग्राम मैंने मावा लिया हुआ इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आ अब मैं जैसे आधा किलो दूद डाल रही हूं तो आप एक किलो दूद में डाल करके हल्वे को बहुत अच्छे से पका सकते हो कि जब पूरा इसमें अब्जॉर्ब हो जाता है तो उसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है और इसमें इलाइची डालूगी इसे बहुत ही कुष्बू भी आती है लगभा आट से दसदानी लिए हूए ड्राइफ्रूट्स आप अपने पस्तन से डाल सकते हो काजू किसमें बदाम चिरोंजी तो मैंने काजू और बदाम लिए हूए और लगभा के एक बड़ा चमस मैंने घी लिया हूए देसी की इससे बहुत ही अ गी मैंने डाल दिया था अच्छे से मेल्ट हो चुका है तो अब मैं इसमें गाजर और चुकंदर दोनों ही डाल दोंगी और अच्छे से घूलेंगे हम गाजर और चुकंदर को पहले इसकी खोड़ी सी नमी हटा लेजें इससे टेस्ट बहुत भी अच्छा आता है अगर आप घी बिल्कुल नहीं यूज़ करना चाहते हो तो आप ऐसे भी घूल सकते हो और उसके बाद हम उससे दूले पका सकते ह और लगाता चलाते हुए मीडियम आज़ पर भूलेंगे पहले गाजर और चुकंदर को यह देखिए मैंने अच्छे से मिक्स भी कर लिया है गाजारो चुकंदर को साथ-साथ लगातार चलाते हुए इसे बून बिरी हूँ तो हम जो कब्दू कस करते हैं गाजारो चुकंदर को जो नमी फानी रहता है इसमें वह भी सूप जाएगा तो इससे टेस्ट बहुत ही कि यह देखिए लगाता चलाते हुए मैंने गाजारो चुकंदर को भूल लिया है और कलर आप देख सेबके हुए कितना अच्छा आया है चुकंदर के कारण तो आप मैं इसमें दूद डाल दूँगी यह ठंडा ही लिया हुआ और हमें ग्यास की आच बढ़ा दूँगी और अच्छे से मिक्स कर लेंगे जैसी बॉइल आ जाएगा वैसे ही मीडियम आच पर अच्छे से पकने देंगे हम गाजारो चुकंदर को थोड़ा सा रिडियूज हो जाएगा जब यह दूद तब हम इसमें चीन ही डालेंगे त दूद डालने के बाद अच्छा सा बॉल जागया लगबग 2 मिनिट हो चुके हैं तो हमें इसमें चीनी डाल दूँगी और मैंने ग्यास की आच फूल भी रखी हुई है तो हमें चीनी डाल दूँगी और चीनी आप अपने टेस्ट के नुसर ले सकते हो तो चीनी डालने के बाद भी हमें लगाता देखना होगा जब तक चीनी मेल्ट होती इसे लगाता हम चलाएंगे और इसके बाद इसे मीडियम आच पर अच्छे से पकने देंगे और आप सच्छे हो कि मैंने दूद बहुत जादा डाला है तो अकर यह दूद में ही पकता है तो उसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है बस इसी तरह अभी मैंने गैस के आच फुल भी रखी हुए कि अभी इसे देख रही हूं लगाता है कि अभी मैंने चीनी डाली है तो जैसे चीनी मेल्ट हो जाएगी उसके बाद में मेडियम आच कर दूँगे और इसे अच्छे से पकने देंगे बीच बीच में देखते रहना होगा ताकि नीचे से चिपके ना गाजर चुक अंदर के हलवे में दूर डाला उसके बाद में चीनी डाली और फुल आज पर इमें इसे पका रही हो आप देश सकते हो कि बहुत ही अच्छा से उबल रहा है पक रहा है तो आप मैं ग्यास के आज पर ही पकने देंगे और बीच बीच में हम इसे लगाता देखते रहेंगे और हमें इसे जब तक पकाना है जब तक यह दूद हमने डाला वह पूरी तरह से रिडिउस हो जाए तब हलवे का टेस्स अच्छा आता है उसके बाद हम इसमें मावा डालके भूलेंगे यह गाज़र चुगंदर की हलवे को मैंने यह दूद पूरी तरह रिडिउस होने तक पका लिया है और आप देख सकते हो बिल्कुल हलका सा बच्चा हुआ है तो अभी मैं इसमें मावा डाल दूँगी और अच्छे से इसे क्रश करना है मावे को भी और मिक्स करते जाएंगे और जैसे गरम होगा मावा तो अपने आप यह मैल्ट हो जाएगा यह देखिए इस तरह से मिक्स करते जाना है तोड़ते जाएंगे हम और पूरी तरह जाएगा यह मावा और यह दूद है पूरी तरह रिड्यूस हो जाएगा तब इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है मावा डालने से तो इसका टेस्ट अच्छा आता ही है यह लगबग वहां से 6 मिलेट लग सकता है जितनी नमीज में हट जाएगी उतने टाइम लगेगा यह देखिए अच्छे से मैल्ड हो रहा है और इसी तरह मेडिया माच पर मैं लगाता है चलाते हुए से भूल भी लूँगी साथ में और यह मैल्ड भी होते जाएगा और अभी आ आते हैं तो उसे साबसे भी रख सकते हैं और मुझे यह ड्राई पसंद है तो मैं पूरी तरह से इसका मौश्या सुखाऊंगी और यह पूरे दाने-दाने से लगते हैं जो मावा डलता है यह पुरा ड्राई हो जाता है तो उसका टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है आप और यह हमारा गाज़े चुकंदर का हल्वा ृत energies यह देखिए गाज़े चुकंदर का मिक्स हल्वा आप देख सकते हो किकि कि इसमें घी दिखाई रहा है तो मतला हमने जो दूध जो डाला था वह पूरा रिड्यूस हो चुका इसरी के साथ पका है और फिर हमें आज़ shepherd क्यार पाश्ट करें से यह कटा आवा कि यह रीफ śled सिरह और अपने मोट की यह सब्सक्ति कर दोक्षियों इअर्वा जुर्थ मेधा को पेडियों का अधर को क्या है। ड्राइफूर्स तो आप जित्ते डालें अच्छे लगते हैं थोड़ा सा गार्नेशिंग के लिए रख देंगे और अच्छे से मिक्स कर दोगी गाजर चुकंदर का मिक्स हल्वा खाने के लिए तयार है अब मैं इसे सर्व करेंगी गाजर चुकंदर का मिक्स हल्वा बनके तयार है खाने के लिए और आपने देखा कि इसे बनाना कितना असार है और खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगता है क्योंकि नॉर्मली हम गाजर का हल्वा तो बना दहीं है पर चुकंदर के साथ उसका टेस्ट भी अच्छा आता है तो आप इस रेसिपी को जरू ट्राइ कीजिए और कमेंट करके बताना ना भूले कि गाजर और चुकंदर का मिक्स हल्वा आपको कैसा लगा आप मेरी यूटूब चैनल को लाइक शेयर हो सब्सक्राइब करना भी ना भूले तो मिलते एक नही रेसिपी के साथ धन्यवाद हुआ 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 है